Awakening with Brahmakumaris. नमस्कार, welcome to Awakening with Brahmakumaris. Sister Shivani हमारे साथ हैं। Welcome sister.
Om Shanti.
Om Shanti. Sister, आपका वादा था कि आज आप मुरली पढ़ेंगी।
मुरली का टाइटल है सत्यता का फाउंडेशन है पवित्रता, प्योरिटी, और निशानी है चलन व चेहरे में दिव्यता। एक है फाउंडेशन एंड दूसरा है if I am practically implementing it then what is the proof. संपूर्ण सत्यता पवित्रता के आधार पर होती है। प्योरिटी ऑफ थॉट्स, जहाँ हर थॉट एकदम क्लीन होगी, कुछ भी उसके अंदर थोड़ा भी अडल्ट्रेशन, मिक्सचरिटी नहीं होगी, तो प्योरिटी नहीं तो ऑनेस्टी नहीं। सत्यता की शक्ति सदा तब रहेगी जब अपने और परमात्मा के सत्य स्वरूप की स्मृति रहेगी, तब सत्यता की शक्ति है। तो स्वतः ही हर संकल्प भी आपका सत्य हो जाएगा। Which means now जितने क्षण हम सोल कॉन्शियस है तब सत्यता है, और जितनी देर हम बॉडी कॉन्शियस हो गए तब वो असत्य है। Which is जितनी देर आपने आत्मा की ओरिजिनल क्वालिटीज यूज की, पीस, लव, प्योरिटी, पावर, आप सत्य हैं। जितनी देर बॉडी कॉन्शियस में गए तो ईगो, एंगर, ग्रीड, पूरी होल लिस्ट, तब वो असत्य है। सत्यता की परख है संकल्प, बोल, कर्म, संबंध, संपर्क, सब में दिव्यता अनुभव हो। कई बार बार कहेंगे मैं सच बोलती हूँ, मैं सच बोलती हूँ, मैं सदा सच्ची हूँ, लेकिन बोल में, कर्म में अगर दिव्यता नहीं है तो दूसरे को आपका सच सच नहीं लगेगा। यही समझेंगे कि ये अपने को सिद्ध कर रहे हैं। सत्य की निशानी एक ही स्लोगन है, सच तो नच। सदा खुशी में नाचता रहेगा। स्पिरिचुअलिटी कैसे पूरी ऑनेस्टी की डेफिनेशन को चेंज करती है। परमात्मा कई बार मुरली में कहते हैं सच्चाई सफाई। एक है सच बोलना, वो सच्चाई, सत्य स्वरूप में स्थित होकर बोलना, वो सत्यता। जब स्पिरिचुअलिटी के बिना हम बॉडी कॉन्शियसनेस में जब चल रहे थे तो हमारा जो पूरा इक्वेशन था वो था लोगों को खुश करना, लोग खुश होंगे तो वो हमें अप्रूव करेंगे, और जब वो हमें अप्रूव करेंगे तब हम खुश होंगे। इक्वेशन ही एनर्जी फ्लो की ये थी कि मुझे लोगों को खुश करना है, then they will approve of me that I am a nice person, and when they approve of me then I will feel good, and when I feel good then I will be happy. क्योंकि मुझे ये नहीं पता था कि मुझ आत्मा का ओरिजिनल स्वरूप ही आनंद है, सुख है, खुशी है। तो उस वजह से उस इक्वेशन के लिए बहुत बार जो हम सोच रहे हैं वो हम बोल नहीं पाते हैं, हम नहीं बोलते क्योंकि बोलेंगे तो उनको अच्छा नहीं लगेगा।
बुरा लगेगा,
तो इसलिए हम सोचते कुछ और थे और बोलते कुछ और थे। अब Paramatma ने कहा संकल्प, बोल और कर्म सब में सत्यता। तो जो संकल्प में हो वही बोल में आना चाहिए। It is not to please people, it is your honesty. आप जो सोचेंगे वो बोलेंगे, और अगर वो बोलने लायक नहीं है
तो सोचने लायक भी नहीं,
तो सोचने लायक नहीं है। ये नहीं करना है कि सोचना कुछ और है, फिर कन्वर्ट करना है और फिर उसको बोलना है।
बोलना कुछ और। और मुरली कहती है कि चतुराई है।
सोच, हाँ, अभी क्या हुआ, सपोज मुझे आपने कहीं बुलाया कि आप यहाँ आइए, मेरा मन नहीं है जाने का, मुझे नहीं जाना है। मैं अंदर से सोचूं क्या मन नहीं है जाना है, फिर भी मना किया तो नाराज़ हो जाएंगे, जाना तो पड़ेगा ही, ये सब थॉट्स हैं। और बोल क्या है, नहीं नहीं, I will definitely come, I will be very happy to come. तो what did I do, I create negative thoughts, but वो नेगेटिव थॉट्स बोलने लायक नहीं है, तो I convert and create positive words. लेकिन जब हमें समझ में आ जाता है कि वाइब्रेशन ट्रैवल करती है, तो अगर हम बहुत मीठा भी बोलें ना, कई बार आज हमें बहुत सारे ऐसे लोग बोलेंगे बहुत मीठा बोलेंगे, बहुत स्वीट बोलेंगे, सब कुछ एक्यूरेट बोलेंगे, लेकिन वो सत्य नहीं है। तो मिठास है, करेक्ट भी है, लेकिन वो सत्य नहीं है, क्योंकि सोच में वो नहीं है, शब्दों में वो है। शब्दों में पॉजिटिविटी है, रिस्पेक्ट है, मिठास है, सोच में नहीं है। तो वो रिश्ता नहीं अच्छा बनेगा, क्योंकि थॉट्स कैसी मिल रही हैं, और फिर वो आत्मा की अपनी शक्ति भी कम हो रही है, क्योंकि वो सोचते कुछ और है, कन्वर्ट करके बोलते कुछ और है। अब हमें क्या करना है, एक या तो जो सोचा वो बोलना है। If you feel you don't feel like doing this, don't want to go here, have the courage to say it. लेकिन अगर वो नहीं है बोलने लायक, तो उसको कन्वर्ट अगर करना है तो बोल के लेवल पर नहीं करना है, उसको सोच के लेवल पर करना है। ये हम में से मेजोरिटी आज कर रहे हैं, आज तो बहुत ज़्यादा हो रहा है।
जैसे मैं कोई बोलता था यार स्टूडियो में बहुत डबिंग रिकॉर्डिंग आपकी वेट कर रहे सब लोग और खाली पड़ा स्टूडियो, पर आवर हमको इतना पैसा लग जाता है, तो मैं खाना छोड़ के चला जाता था। वहाँ देखता तो वो लोग दूसरा आदमी डबिंग कर रहा होता था।
यस।
तो फिर यहाँ जो आप कह रहे हैं एक्चुअली प्रैक्टिकल लाइफ में ये बहुत मुश्किल हो जाता है।
लेकिन जो झूठ बोल के जीवन इस तरह से जी रहे हैं, ऐसे ही तो आत्मा की शक्ति आज कम नहीं है ना। आत्मा की शक्ति कम होने का सबसे मेन कारण क्या है? मेन कारण है ये गुस्सा, ईर्ष्या, हर्ट, ये सब तो बाद में आए हैं। मेन कारण क्या है? सत्यता खत्म होती जा रही है इतना, और अभी कैजुअल हो गया तो वो हमारे नेचुरल संस्कार में आ जाता है। सत्यता का कॉन्सेप्ट ही फिनिश। कैजुअली बोल देना, एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट खुश करने के लिए बोल देना, अपना काम करवाने के लिए बोल देना, लेकिन सोचा कुछ और, बोला कुछ और, आत्मा की शक्ति कम होगी। Why? Because I am not being honest to myself. If I can not be honest to myself, where is the question of being honest to anybody else? वो तो होगा ही नहीं। सबसे पहले spirituality means I start being honest to myself, which means whatever I'm thinking, I speak.
My self,
जो सोचा वो बोला।
अगर जैसे मुरली कहती है मैं हूँ ही my self he honest हूँ, I am honest, only honest, तो honest to myself and honest to everybody, honest ही रहेंगे।
Yes, yes, अपने आप हो जाएगा ना। लेकिन बॉडी कॉन्शियसनेस में चलते चलते अपने आप से भी सच नहीं तो औरों से भी सच नहीं। तो जो सोच रहे हैं, बहुत ये छोटी छोटी चीज़ों में पहले करना है, तो फिर बड़ी चीज़ों में ऑटोमेटिकली हो जाएगा। सारा दिन में चेकिंग कि जब हम किसी से बात कर रहे हैं, जब हम किसी से मिल रहे हैं, रिश्तों में इंटरैक्ट कर रहे हैं, जो हम सोच रहे हैं वो बोल रहे हैं। एंड फिर अगर बोलने लायक नहीं है, क्योंकि बोलने से उनका नुकसान होगा या उनको बुरा लगेगा, तो वो सोचने लायक नहीं है। कई बार फिर हम कहते हैं अच्छा तो मतलब जो सोचा वो बोल दें, फिर it's okay, this is how I think, I will speak. No, if what I say somebody feels bad, तो change it, but then changing it not at words. और वो भी इसलिए क्योंकि अगर मैंने वर्ड्स के लेवल पर चेंज करके आपको बोल तो दिया, लेकिन मेरी वाइब्रेशंस तो आप तक पहुंचने वाली हैं, तो पर्पस ऑफ चेंजिंग तो डिफीट हो गया, क्योंकि मैंने फिर भी शब्द अच्छे बोले, थॉट्स तो नेगेटिव भेज ही दिए, तो मेरा पर्पस ही डिफीट हो गया, वो झूठ बोलने का पर्पस डिफीट हो गया। तो ये सारा दिन हमें बहुत सूक्ष्म रीति चेकिंग करनी है। सपोज मेरा आने का मन नहीं है जहां आपने बुलाया, या तो I first change it and I say मेरा मन नहीं है, I will do it some other time, this is honesty. दूसरा, अगर मुझे लगता है कि नहीं ये बोलने से ये ठीक नहीं है इस रिश्ते के लिए, then I will change it at the level of thoughts.
कि तो क्या हुआ, जाकर आए तो इतना नहीं कर सकते क्या हम किसी के लिए?
दुनियादारी है,
दुनियादारी नहीं, I feel like doing, क्यों ना मैं करूँ, ये मेरे रिश्ते के लिए इम्पोर्टेंट है तो क्यों ना मैं ये करूँ इतना। तो थॉट लेवल पे चेंज करके फिर वर्ड लेवल पे बोलना कि यस, क्यों नहीं मैं आपके लिए ये करूँ। दिस, इसको हम कहेंगे integrity. Integrity not with other people first, with myself.
with myself.
Honesty, integrity, transparency. फिर आप ट्रांसपेरेंट हो गए हैं अब, कि जो सोचते हैं वो बोलते हैं।
अगर लेकिन मेरे मन में आया कि इसको कुछ अगले ने कुछ गलत किया है और मैं बोलना नहीं चाह, वो बोल रहा, वो सामने से बोल रहा मैंने ये किया, मैंने वो किया, तो फिर मैं अगर वो रॉन्ग है तो उसको मैं क्या बोलूँ, नहीं you are telling lies, वो झूठ बोल रहा है लेकिन एवं ही बता रहा है बातें, ये कर रही है वो कर दिया मैंने ऐसे कर दिया, तो क्यों बोले हम लोग कुछ भी, चुप क्यों नहीं रहे?
अगर हमारा रोल है कुछ भी, अगर हमारा रोल है उनको गाइड करने का तो हम बताएं। अगर हमारा रोल वो है ही नहीं तो हम एक्सेप्ट करें ये आत्मा अपने संस्कार से बोल रही है, इनके पास अभी कोई रीज़न है जिस वजह से ये इस तरह नहीं।
नहीं है, बट खामोश बैठ जाना तो राइट है ना।
ये मेरी थॉट ये होनी चाहिए। खामोश तो आप बैठ गए, लेकिन कहाँ खामोश बैठे?
लेकिन मैंने अंदर से तो बोल दिया देखो झूठ बोल रहा है, बकवास कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है,
हाँ तो खामोश बैठना है, लेकिन कहाँ खामोश बैठना है? हम कई बार बोलते हैं मैं चुप रहा, मैंने नहीं बोला, फिर तो अंदर खामोश होना है ना।
लेकिन अंदर तो चलता है ना।
क्यों? क्योंकि अगर आप बाहर से चुप रहे लेकिन अंदर बोलते रहे तो वो भी तो पहुंच जाएगा, वो भी तो पहुंच जाएगा दूसरे तक। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, आपको तो मिला, आपने तो क्रिएट किया। तो अगर आपको लगता है silence is what is needed at that time, आपको चुप रहना है तो फिर चुप रहना है, लेकिन कहाँ चुप रहना है? यहाँ चुप रहना है।
तो सुबह से शाम तक जो अंदर आपको तो मिला, जो आपने कहा, जो मैं सुबह से शाम तक न्यूज़पेपर से लेके लोगों से मिलते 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 जो जो मैं एक एक लेबल सबको दे रहा हूँ, वो मुझे मिला मतलब,
आपने एनर्जी क्रिएट कर ली ना उस क्वालिटी की, आपको मिला, मतलब आपने अपने आप को कौन सी एनर्जी दी?
तो आपको तो मिला का मीनिंग क्या है? तो मैंने अपने आप को थोड़ी दी,
सपोज मैंने 10 लोगों को आज देखा सारा दिन में, और 10 लोगों के बारे में मैंने सोचा ये झूठा है, ये ऐसा है, इसको तो कुछ भी नहीं करना आता।
एक एक टैग दिया,
हर बार मेरी थॉट और फीलिंग की क्वालिटी क्या थी?
नेगेटिव थी, मुझे कैसे मिलेगी?
तो वो किसको मिला? जो क्रिएट किया वो किसको मिला?
तो उसका असर मुझ पर होता है,
जो मैं थॉट और फीलिंग क्रिएट करूंगी उसका
तो उसको कैसे रोकेंगे अगर एक आदमी मुझे झूठा दिख रहा है तो?
चिंतन। देखो, एक्सेप्टेंस मीन्स क्या? जो दिख रहा है जो दिख रहा है उसका हम कुछ नहीं कर सकते। अगर हम उसका कुछ नहीं कर सकते तो उसको यहाँ पे रख के उसका चिंतन नहीं करना है,
जैसे आपने कहा ना, जो बोलने लायक नहीं है सोचने लायक भी नहीं है, और जो मतलब देखने लायक और बोलने लायक नहीं है उसको चिंतन करने लायक भी नहीं है, वो चित्त पे रखने के लायक है ही नहीं वो।
सोचने लायक नहीं, अपने चित्त पर नहीं रखना, चित्त पर नहीं रखना। सारा दिन में बहुत कुछ दिखेगा, बहुत लोग दिखेंगे, बहुत संस्कार दिखेंगे। हम कलयुग के समय में चल रहे हैं, ज़्यादातर फ्लेवर जो होगा थोड़ा सा नेगेटिव होगा। लोग दिखेंगे, संस्कार दिखेंगे, बातें दिखेंगी, कर्म भी दिखेंगे जो बहुत अच्छे नहीं हैं। मेरी चॉइस है कि किस किस चीज़ को यहाँ रखना है, मतलब किस किस चीज़ को अपने चित्त पर रख के अपने चिंतन का हिस्सा बना लेना है।
चित्त पर कहाँ रखा सिस्टर? एक बार बोल दिया इसे कैसे, इसको कपड़ा पहनने की भी अकल नहीं है, देखो कैसा दिख रहा है, बोल दिया निकल पड़े, तो चित्त पे कहाँ है?
बोल दिया तो चित्त पर हो गया ना ये, आपने थॉट और फीलिंग क्रिएट कर दी।
अच्छा, वो चित्त पे आ गया, तो वो चित्त पे आ गया।
हाँ, कई सी वॉक थ्रू, जैसे आप एक मार्केट से वॉक कर रहे हैं, सपोज आप एक मार्केट में वॉक कर रहे हैं, आपको कितने लोग दिखेंगे, इतने लोग दिखेंगे, इतनी शॉप्स दिखेंगी, कितना कुछ दिखेगा। आप हर चीज़ को अपने चित्त पर तो नहीं रखते, ये शॉप ऐसी कैसी, ये ड्रेस ऐसी कैसी, ये शोरूम ऐसा क्या, ये लोग नहीं रखते ना। We are able to walk through everything, हम सब कुछ के बीच चले जाते हैं बिना यहाँ उस चीज़ को चित्त पर रखे। हम रोड पर कार चला रहे हैं, सब लोग अलग अलग तरह से चला रहे हैं, हम हर एक को अपने चित्त पर तो नहीं रखते।
कितनी बोर्ड आती दुकानें,
हाँ, हम नहीं सोचते ना, which means हाँ, तो चीज़ देखी, याद रखना अलग है, चीज़ देखी लेकिन उसके प्रति कितने थॉट्स क्रिएट किए, कितने थॉट क्रिएट किए।
हर एक दुकान जहाँ जाना होता है उसको याद रखते हैं।
हम कोई चीज़ देखकर उसके बारे में कोई थॉट भी नहीं क्रिएट करें, हम कोई चीज़ देखकर उसके बारे में दो चार थॉट्स क्रिएट करें, कोई चीज़ हम देखकर उसके बारे में कितने सारे थॉट्स क्रिएट कर देते हैं। ये भी प्रैक्टिस है। जितने थॉट्स क्रिएट करेंगे और अगर क्वालिटी थोड़ी सी नेगेटिव है तो एनर्जी तो मुझ आत्मा की डिप्लीट हो रही है, और वो भी ऐसी चीज़ों का चित्त पर रख के जिसका मेरे से कोई,
लेना देना नहीं है।
ये प्रैक्टिस है। अनेक लोग, अनेक संस्कार, अनेक कर्म, मुझे नहीं उसके बारे में चिंतन करना है।
इस तो से होता क्या? What is the end result of this kind of thing?
Soul power getting depleted
Really?
because every time it's a negative thought.
What is the meaning of आत्मा जो कमजोर हो जाती है बोलते हैं ना, वो क्या होता है? मतलब कमजोर आदमी के डेफिनेशन क्या है?
जब हम नेगेटिव थॉट्स क्रिएट करते, जैसे जब आपको गुस्सा आए तो आप कैसा फील करते हैं?
और जब आप एकदम पीसफुल काम हैं तो कैसा फील करते हैं? दो में फ़र्क, ये हम दोनों ने एक्सपीरियंस, दोनों चीज़ें एक्सपीरियंस किए। गुस्सा है, मन अशांत है, परेशान है, कंफ्यूजन है,
एक डिस्टर्ब्ड स्लीप होती है, एक शांत अच्छा सो के उठा मैं कितना शांत हूँ, पीसफुल हूँ।
डिस्टर्ब। तो शांत स्लीप मतलब माइंड वाज साइलेंट, और डिस्टर्ब्ड स्लीप मतलब हम सोए थे रात को लेकिन मन अंदर अंदर चल रहा, जो चीज़ ज़्यादा चलती जा रही है और वो भी अच्छी क्वालिटी की थॉट्स नहीं क्रिएट हो रही।
मन भी थका हुआ है, बॉडी भी थकी हुई है।
आप सिर्फ 5 मिनट बैठें, कोई एक व्यक्ति को लें और उसकी क्रिटिसिज्म करें, उसकी कमज़ोरियों का चिंतन करते हैं 5 मिनट और चेक करते हैं कैसा फील होता है। फिर 5 मिनट के बाद उसी व्यक्ति को लें और 5 मिनट के लिए उसकी विशेषताओं का चिंतन करते हैं तो कैसा फील होता है,
I didn't realize this point कि मतलब बैठ के तो हम लोग तो आजकल तो सिर्फ वही करते हैं, नेगेटिव एक आदमी को लेके जब तक उसकी एंट्री नहीं होती उसका बुराई करते रहते हैं।
कैसा फील होता है, पता चल जाएगा, महसूस होता है। जितनी इस तरह की होगी थॉट्स फीलिंग्स की क्वालिटी क्या होती जाएगी, मन उदास, परेशान, इरिटेटेड, क्रिटिकल, जजमेंटल, फिर every thought affects the cells of the body, तो फिर शरीर पे उसका असर, फिर वाइब्रेशन तो पहुंचती है दूसरे तक, रिश्ते पर उसका असर और वायुमंडल में उसका असर। अब यही 5 मिनट उस व्यक्ति की विशेषताओं का चिंतन करते हैं।
बट ये तो फिर झूठ झूठ करना पड़ेगा ना मुझे, वो पसंद नहीं है मुझे, वो
क्यों उस आत्मा में वो आत्मा में विशेषताएं नहीं है एक भी?
है विशेषता है लेकिन वो आत्मा पसंद नहीं है ना मुझे, क्योंकि मैं उसकी सिर्फ बुराइयां देखता हूँ कि उसने मेरे साथ बुरा क्यों किया।
वो आत्मा पसंद क्यों नहीं है? That's all.
नहीं भाई, उसके पास अच्छी अच्छी क्वालिटीज होंगी, so who cares, who cares, मुझे मेरे साथ क्या किया, how did she or he made me feel.
होंगी लेकिन मैंने देखी नहीं, Right?
मुझे तो उसने कितना ऐसा छोटा फील करा दिया ना कुछ कुछ बोल के।
उन्होंने नहीं फील कराया। कोई हमें फील नहीं करा सकता कुछ भी। Every thought and feeling is my creation.
Is my creation.
आप कर सकते हैं कुछ, ये हो सकता है कि उनकी बात करने का तरीका कुछ आपको ठीक नहीं लगे, उनका काम करने का तरीका ठीक नहीं, उनका आपके प्रति व्यवहार ठीक नहीं, is all fine, आपकी डेफिनेशन से वो ठीक नहीं, लेकिन फिर उसको लेकर फील कैसा करना है, कितना उसके बारे में, जैसे कई बार हम कहते हैं उन्होंने मेरी इंसल्ट कर दी, उन्होंने जो बोलना था वो बोला, इंसल्ट फील होना, उन्होंने ऐसा कैसे मुझे बोला। We have to सी कि जो बोल रहा है वो अपने संस्कारों से बोल रहा है, वो अपने पर्सपेक्टिव से बोल रहा है, मुझे कैसा फील होना। Let's say for example आप बहुत सिंसियर हैं, एक सिंपल लेते हैं, आप जो काम करें वो बहुत सिंसियरिटी से करते हैं। Do you know that about yourself?
Yes,
You know that about yourself. Suppose I come and say, मतलब इतने केयरलेस हैं आप, आपने ध्यान भी नहीं दिया, ऐसे कर दिया इसको, इतना ऐसे काम करने से तो मैं किसी और को बोलती फिर ये वाला काम करने के लिए। This is absolute lack of sincerity. ये मैंने आकर बोलकर कर दिया। अब अगर आप सिर्फ मेरी बात को सुने तो इमीडिएटली क्या हो जाएंगे कि आपने मेरी इंसल्ट की। क्यों? क्योंकि आपने मेरी बात को लिया और आप हर्ट हुए। लेकिन अगर उस समय आप सिर्फ एक ये ध्यान रख लेते, मैं सिंसियर हूँ और मैंने ये वाला काम भी बिल्कुल सिंसियरिटी से अपनी कैपेसिटी से किया था, आपको पसंद नहीं आया, वो या तो आपकी क्रिटिकल नेचर है या फिर आपकी कैपेसिटी के अनुसार उतना एक्यूरेट नहीं हुआ जितना आपने चाहा था। कंप्लीट, मैं भी राइट, आप भी राइट, हम डिफरेंट हैं।
I did my best.
I did my best, but which is the truth? Which is the truth? And which means after that?
But आप एक बात बताइए, फिर हर बंदे को, आप किसी को भी पूछ लीजिए, बच्चे से लेके बड़े तक, जिसको एक सिंसियर बंदे को बोलो कि आपने झूठ बोला क्यों उस दिन, बोले मैंने कब बोला, आपने मुझे झूठा बोल दिया मेरे जैसे आदमी को, तो हर्ट तो सभी को होगा।
तो इसीलिए Paramatma ने कहा ना, सिद्ध कर रहे हैं, जिद कर रहे हैं, सिद्ध कर रहे हैं, तो दिव्यता नहीं है वो फिर।
अच्छा, वो जिद करके अपने पॉइंट को सिद्ध करना, ये मीनिंग है। ओके, तो I don't have to go on and on and on, जिद करके सिद्ध, नहीं मैंने ऐसा नहीं किया, ऐसा नहीं था, आपको गलत समझे, आप समझते क्या हो, मतलब ये जिद नहीं करनी है।
ये जिद और सिद्ध नहीं करना है, ये दिव्यता नहीं है। अपने कुछ,
कितना डे टू डे लाइफ में ये कितना काम आती है ये बातें।
यस, ये डे टू डे लाइफ के लिए है ना।
नहीं, I was thinking बड़ी स्पिरिचुअलिटी और ये बड़ी बड़ी कोई बात होगी, लेकिन ये पॉइंट देख के अभी याद है कि how to live in life ordinary, बस कोई कुछ बात कर लिया तो कैसे फील करना है, नहीं करना, कितना सिंपल और नाइस है ये तो
हाँ, सारा दिन सिंपल, बहुत सिंपल है। अब इसको सिर्फ क्या करना होता है सारा दिन में था, जैसे इसीलिए क्यों रोज सुनना है, इसीलिए रोज सुनना है।
धारणा।
अब ये कल तक भूल जाएगा, ये आज याद रहेगा, कल भूल जाएगा, परसों तक तो पूरा भूल जाएगा। इसीलिए रोज मुरली सुनना, रोज सुना, फिर उस दिन यूज़ किया, थोड़ा सा यूज़ हुआ, थोड़ा सा तो यूज़ हुआ ही नहीं, फिर कल फिर सुना, फिर थोड़ा सा यूज़ किया, तो डायरेक्शन ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। लेकिन एक दिन सुना, फिर 4 दिन नहीं सुना, तो फिर थोड़ा सा ऊपर गए, फिर एकदम से नीचे आए, फिर चौथे दिन फिर और मुश्किल लगेगा ऊपर जाना। तो इसलिए डेली डेली मुरली का इसलिए फर्क पड़ता है।
एक डेली जो है एनर्जी जैसे बॉडी को देते खाना, रोज खाना पड़ता है ना, एक दिन खाया 10 दिन नहीं खाया, सब तो कर नहीं सकते।
तो वो काम करती है ना उसके, it will not work. सत्यता की शक्ति धारण करने में सहन शक्ति की भी आवश्यकता है।
सही बात,
सहन शक्ति आवश्यकता है, सहन करना पड़ता है, <laughs> झुकना पड़ता है, हार माननी पड़ती है।
ये मेरा ही जवाब आ गया। अभी आपसे जो पूछा था मैंने, झूठ को कोई बोल दिया, झूठ, तुमने सत्य को बोल दिया कि तुमने झूठ बोला, तो देखो इतना प्यार से सहन भी करना
आ गया ना आंसर? यस। क्लियरली सहन करना, झुकना भी पड़ता है, हार माननी पड़ती है, लेकिन वो हार नहीं है।
जीत है।
उस समय के लिए हार लगती है, लेकिन सदा की विजय है। किसी ने आपको कुछ कहा, आपने सिद्ध नहीं किया, आप चुप रहे, सहन कर लिया उस बात को, झुक भी गए, तो ऐसा लगेगा, खुद को भी लगेगा कि मैं क्या हो गई, मैंने हार मान ली।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन बाबा ने कहा वो हार नहीं है, उस समय हार लगेगी, लेकिन वो सदा की विजय है। क्यों सदा की विजय है? क्योंकि सिद्ध और जिद ना करके मुझ आत्मा ने अपनी शक्ति को कायम रखा है।
अपने संस्कारों पे, अपने मन पे काबू, अब
यस, तो will power भी बढ़ी, सोल पावर बढ़ी, संस्कार दिव्यता की तरफ गए। बाहर से भले लगे कि ये हार थी, बट एक्चुअली ये क्या है? ये जीत है।
जीत है।
एंड इसी का ऑपोजिट, छोटी छोटी बातों में जिद करना, सिद्ध करना, जस्टिफाई करना, आर्ग्यूमेंट में जीत भी जाना, आर्ग्यूमेंट में जीत भी जाना, तो लगेगा कि जीत गए, लेकिन सोल पावर क्या हो गई?
बड़ा इंटरेस्टिंग है
इसीलिए Paramatma कहते हैं कि कोई आर्ग्यूमेंट हो रही हो, विड्रॉ, एक सेकेंड में विड्रॉ। लगेगा ना कि हार हुई है, मैं चुप हो गया, विड्रॉ किया,
एक्चुअली। सोच रहा हूं तो हार नहीं है ये, विड्रॉ करना इस पावर है।
वो हार नहीं। This is it, withdraw करना पावर है।
जैसे वो टॉर्टोइज है, आपने ऐसे कर लेता है ना, अंदर पूरे शेल में बैठ जाता है, विड्रॉ कर लेता है।
यस, हाँ, शेल में, हाँ, तो विड्रॉ करना पावर है। लेकिन पहले कहाँ ऐसे सोचते थे कि विड्रॉ करना पावर है? पहले सोचते थे मैं चुप रहूं, और वो भी वो गलत बोल रहे हैं तो भी मैं चुप रहूं, मैं नहीं बोलूं।
लेकिन अगर सिस्टर दो लोगों को देखो, खिचखिच खिचखिच करके कोई गो ऑन एंड ऑन करने वाला और एक विड्रॉ करके शांत होने वाला, आप किसको ज्यादा पसंद करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे?
This is it. So proof is all there, no?
हाँ, उसको रिस्पेक्ट भी करेंगे, आप बोलेंगे कितना इसको ये है, क्या कहते हैं कि हाँ,
सेल्फ कंट्रोल भी है, संयम है और डिग्निटी है।
बहुत डिग्निटी, रॉयल लगता है ना।
आर्ग्यूमेंट से विड्रॉ कर लिया, डिग्निटी है, रॉयल्टी है, सत्यता को सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं है। और जिसने बहुत ज़्यादा आर्ग्यू किया, बाबा ने कहा सोल पावर कम हुई, तो भले लगेगा जीत गए, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो वो एक्चुअली हार है। और संस्कार भी बन जाता है।
वो संस्कार बन जाएगा हमेशा जिद और सिद्ध करने का, अपनी बात का विड्रॉ करने का, क्योंकि आप सत्य हैं
और ये संस्कार कितना सुंदर है। हाँ, तो फिर ये तो संस्कार अगर विड्रॉ का हो गया तो रेड लाइट आए, गाड़ी कोई टेढ़ा चलाए, सब कितनी जगह आपको फायदा हो जाएगा। तो छोटी छोटी बात से, जैसे कहते बूंद बूंद से चीज भर जाती है, ऐसे हम लोग पॉइजन कितना डालते हैं सुबह से शाम तक।
हर जगह, हर जगह। और हर बार जब आप करते हैं तो आत्मा की ताकत बढ़ती है, तो नेक्स्ट टाइम करने में और इजी हो जाता है, क्योंकि सोल पावर बढ़ती जा रही है, संस्कार बनता जा रहा है,
ईजियर भी होता है। एक्सरसाइज करते टाइम पे बिगिनिंग में कम वेट उठाते हैं, तकलीफ होती है, बाद में वही वेट इतना आसान लगता है कि आप मन करता है और बढ़ाओ।
इजी लग जाता है। और क्योंकि अब आपको उसकी रिजल्ट मिलती जा रही है ना, तो मन करेगा बढ़ाने के लिए, बढ़ते जाएंगे।
नहीं, मसल भी पावरफुल हो रहा है ना साथ में।
और एक और इम्पोर्टेंट बात, एक संस्कार को क्रिएट करने में जो will power आप क्रिएट करेंगे, सोल पावर आप क्रिएट करेंगे, वो आपके हर संस्कार पे हेल्प करेगी,
नेचुरली,
क्योंकि ओवरऑल पावर बढ़ गई है। तो एक संस्कार पर भी अगर काम कर लिया, इसीलिए Paramatma कहते हैं एक गुण भी अगर धारण कर लिया, एक गुण के पीछे पड़ जाओ कि ये गुण मुझे धारण करना है, एक गुण भी कंप्लीटली धारण करा तो सारे गुण आ जाएंगे,
मतलब बॉडी की आप इम्यूनिटी बढ़ाओ तो कोई भी <laughs> हाँ
yes, सारे ऑर्गन्स ठीक हो जाएंगे। अब जैसे आपने कहा आर्ग्यूमेंट में विड्रॉ कर लिया, सहन शक्ति आ गई, पेशेंस की शक्ति आ गई, शांत रहने की शक्ति आ गई, रिस्पेक्ट करने की शक्ति आ गई, दूसरे को एक्सेप्ट करने की शक्ति आ गई, रॉयल्टी, झुक लिया, सहन करा,
नहीं तो झुक लिया, हार मान ली, झुक लिया, सहन कर लिया, कितने सुंदर वर्ड्स हैं ये सारी बातें।
यस, सहन करना, झुकना
लेकिन अब ये सारी बातें वीकनेस नहीं लग रही हैं।
स्ट्रेंथ है ना?
पहले मैं सोचता था हार मान ली, झुक गया, क्या है, डरपोक है।
नहीं, नहीं लगता, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट, ये एक्सपीरियंस है।
अब अभी नहीं लगता ऐसे यहाँ सुनने के बाद,
और आपने जब कहा जब दो लोगों को देखते हैं तभी पता चल जाता है, तब उस दो में से अब हम एक है, हमें कौन सा वाला रोल प्ले करना है।
सचमुच में।
Paramatma ने कहा जो परिस्थिति को देखकर सत्यता से जरा भी किनारा कर लेते हैं, सिचुएशन के अनुसार सत्यता से जरा भी किनारा कर लेते हैं, कहते हैं और कुछ नहीं किया, बस एक दो शब्द ऐसे बोल दिए, दिल से नहीं बोला, ऐसे ही बाहर से थोड़ा बोल दिया, तो वो संपूर्ण सत्यता नहीं है।
नहीं,
सत्यता के पीछे अगर सहन भी करना पड़ता है तो वो सहन नहीं है। ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि सत्यता के पीछे सहन करना भी पड़े तो वो सहन नहीं है। अगर कोई थोड़ा सा भी सहन करने में कमज़ोर हो जाता है तो उसे असत्यता का सहारा ज़रूर लेना पड़ता है।
हम आपकी बात सत्य है, लेकिन सहन करने की शक्ति नहीं है, तो फिर रिएक्ट कर दिया, तो फिर असत्यता का सहारा ले लिया ना, क्योंकि ईगो का सहारा ले लिया फिर। तो उस समय ऐसा लगता है जैसे सहारा मिला ना तो ठीक हो गया, लेकिन उसके खाते में सहन शक्ति जमा नहीं हुई है। तो बाहर से ऐसे समझेंगे कि हम बहुत अच्छे चलते हैं, हमको चलने की चतुराई आ गई है, लेकिन अगर अपना खाता देखेंगे, बहुत आज दुनिया में जिसको कहते हैं पॉलिटिकली करेक्ट, राइट बात, राइट करना, राइट बिहेव करना, तो समझेंगे कि हमें सबके साथ चलना आता है, हमें चलने की चतुराई आ गई है। लेकिन अगर अपना खाता देखेंगे, मतलब संस्कारों का और कर्मों का खाता देखेंगे, तो क्योंकि अंदर सत्यता नहीं थी तो खाता कैसा होगा? अगर अपना खाता देखेंगे तो जमा का खाता बहुत कम होगा। इसीलिए चतुराई से नहीं चलो, एक दो को देखकर कॉपी मत करो।
नहीं करो,
तो सत्यता की शक्ति से दिव्यता को धारण करो। दिव्यता, डिग्निटी, रॉयल्टी, डिविनिटी, इसको धारण करो। कुछ भी सहन करना पड़े घबराओ नहीं। सत्य समय प्रमाण स्वयं सिद्ध होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन है। सत्यता को सिद्ध नहीं करना है, सत्य समय प्रमाण स्वयं सिद्ध हो जाएगा। सत्यता की नाव डोलती है लेकिन कभी भी डूबती नहीं है।
डूबती नहीं।
तो तीनों बातें याद रखो, पवित्रता, सत्यता और दिव्यता।
पवित्रता, सत्यता और दिव्यता।
आत्मा की प्योरिटी, फिर इंटरैक्शन में सत्यता, ऑनेस्टी, कर्म में डिविनिटी, दिव्यता। ऐसे साधारण बोल नहीं, साधारण संकल्प नहीं, साधारण कर्म नहीं, दिव्यता, डिविनिटी। दिव्यता अर्थात दिव्य गुण।